यहाँ पर आपको आइडियल गैस के लिए दे रखा है और एक्सप्रेस किया गया है dP by D T, D C by D T and D N by D T के रेस्पेक्ट में। तो इसको भी देख लेते हैं गाइस। हमें पता है P V is equal to आपका होता है एन आर टी। सो पी बराबर हम लिख सकते हैं N by V into R into T. अब क्वेश्चन में आपको यहाँ पर बोला गया है कि टेम्परेचर एंड वॉल्यूम constant है। अब टेम्परेचर एंड वॉल्यूम अगर constant है तो प्रेशर के साथ मोल चेंज हो रहा होगा, तो हम दोनों साइड में क्यों डिफरेंशिएट कर दें टाइम के रेस्पेक्ट में। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं guys dP by D T is equal to, यहाँ पर मैंने टाइम के साथ डिफरेंशिएट किया, वॉल्यूम भी constant है तो आप लिख सकते हो D N by D T into one by V into R T. और दूसरी बात, डी एन बाई वी आपका change in concentration with respect to time है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ moles अपॉन वॉल्यूम concentration, तो ये आपका D C by D T into R T भी हो सकता है। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि ये क्या पूछ रहा है। तो हम देख सकते हैं कि D C by D T कहाँ है आपका, ये रहा। क्या क्या पूछा गया उसके हिसाब से आंसर करेंगे। जैसे D C by D T और ये one by N D N by D दे रखा है, तो ये तो मैंने यहीं से निकाल दिया। आप देख सकते हो कि D N by D T into one by V, इसका जो वैल्यू है हमने पुट कर रखा है guys D C by D T. तो, तो यही दिख रहा है मेरे को कि D N by D T into one by V, ये आपका D C by D T के बराबर है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। इसके अलावा अगर मैं प्रेशर को और concentration को रिलेट करूं तो यहां से तुम देख सकते हैं, हम यहां से गाइस कि जो आपका D C by D T है वो आपका आर टी इधर आ जाएगा, तो one by R T into D P by D T के बराबर भी यहाँ पर आना चाहिए, तो ये भी लिखा हुआ है। So option number B is correct. Simply कुछ भी नहीं करना गाइस, यहाँ पर आपको P V equal to N R T लिख के डिफ्रेंशिएट करना है और आपको अपने आप पता लग जाएगा कि यहाँ पर इनके बीच में क्या रिलेशन आने वाला है। क्लियर है गाइस?